So hey guys welcome back to the new video so आज के वीडियो में अपन लोग बात करने वाले हैं Yamaha R15 V4 के बारे में। टोटल तीन वेरिएंट में R15 अवेलेबल रहती है। एक रहता है V3 यानी कि R15S ये है अपने पास R15 V4 एक रहता है R15M जिसमें कि लिमिटेड एडिशन कलर ऑप्शन भी आप लोगों को मिल जाते हैं। V4 की बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को टोटल तीन कलर ऑप्शन मिलने वाले हैं। ये रहने वाला है अपना रेड विथ एक आप लोगों को नियॉन का स्टिकरिंग यहाँ पर मिल जाता है, जो कि कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा बनता है। ग्लॉसी ब्लैक का भी यूज़ काफ़ी अच्छा खासा आप लोगों को मिल जाता है। रियर फेयरिंग पे अंडर वैली पे प्लस यहाँ पर भी कुछ पार्ट आप लोगों को glossy black piano black finish में मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा जाता है। और अलॉयज यहाँ पर आप लोगों को मिलने वाले हैं ग्लॉसी ब्लैक कलर के ही। इसके अलावा दूसरा कलर ऑप्शन अवेलेबल रहता है, वो रहता है डार्क नाइट एक मैट ब्लैक वाला फिनिश आप लोगों को उसमें मिल जाता है और तीसरा कलर ऑप्शन अवेलेबल रहता है रेसिंग ब्लू वहाँ पर आप लोगों को अलॉयज मिलते हैं ग्लॉसी ब्लू कलर थीम के और रेसिंग ब्लू वाला जो कलर ऑप्शन है, उसके साथ आप लोगों को क्विक शिफ्टर जो है वो स्टैंडर्ड मिल जाता है। V4 के बाकी के दोनों कलर ऑप्शन में, यानी कि रेड में और मैट ब्लैक में क्विक शिफ्टर का ऑप्शन आप लोगों को एज स्टैंडर्ड नहीं मिलता। वो चीज़ आप लोग एक्स्ट्रा पे करके लगभग six to seven thousand approx extra pay करके इंस्टॉल करवा सकते हो कंपनी से ही। तो ये चीज़ मिल जाती है। V4 एक स्टैंडर्ड चीज़ है जो अपन बात करते हैं कि क्या कुछ आप लोगों को मिलने वाला है इस वाले कलर ऑप्शन में ना। तो यहाँ पर आप लोगों को दो राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, स्ट्रीट मोड और track mode plus traction control मिल जाता है, स्विचेबल वो भी आप लोग ऑन और ऑफ अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। काफ़ी अच्छा ब्रेकिंग सेटअप मिल जाता है, बाइबरी फ्रंट है, निसिन आपका रियर है, स्पेशली जो इस बाइक का सिटिंग पोस्चर है ना, एक प्रॉपर आप लोगों को स्पोर्ट्स बाइक वाला फील यहाँ पर ना आने वाला है। प्राइस की बात कर लेते हैं तो कलर्स के according R one five V four का ना प्राइस में भी चेंज रहने वाला है। ऑन रोड Jaipur ये प्राइसिंग रहने वाली है। ऑन रोड Jaipur स्टार्ट जो वेरिएंट होता है वो रहने वाला है अपना रेड कलर, यहाँ से स्टार्ट होता है दो लाख तेईस हज़ार, टू पॉइंट टू थ्री से लेकर के टू पॉइंट टू नाइन। तो इस टाइप से आप लोग देख सकते हो R one five V four का ये था अपना प्राइसिंग दो लाख तेईस हज़ार से लेकर दो लाख उनतीस हज़ार। तो ये हुई अपनी प्राइसिंग कंप्लीट। अब स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो में कि क्या कुछ आप लोगों को बाइक में मिलने वाला है। कि इस टाइप की आप लोगों को मिल जाती है, जैसे कि यामाहा की सभी बाइक्स में, सभी स्कूटी में आप लोगों को की मिलता है। इग्निशन अपना रेगुलर जगह पे ही है, इग्निशन ऑन करते हैं तो इसके साथ अपना ये कुछ लाइटिंग सेटअप ऑन रहने वाला है। हेडलैम्प आप लोगों को प्रॉपर लाइटिंग सेटअप जो है वो LED plus halogen, indicators halogen में रहने वाले हैं, बाकी ओवरऑल लाइटिंग सेटअप अपना एलईडी में ही रहने वाला है। रियर सेटअप भी चेकआउट कर लेते हैं तो रियर टेल लैंप ऑन होने के बाद लुक आपका कुछ इस टाइप का रहने वाला है। नंबर प्लेट का जो आपका बल्ब है ये हेलोजन में ही रहने वाला है और इंडिकेटर्स जो है ये भी अपना हेलोजन में ही रहने वाला है। फ्रंट में देख लेते हैं क्या कुछ आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला है। तो इस टाइप से सेमी डार्क आप लोगों को यहाँ पर ना विंडस्क्रीन मिल जाता है। इसके भी काफी सारे ऑप्शन आप लोगों को आफ्टर मार्केट में मिल जाते हैं, प्लस आर वन फाइव के कह लो, एम टी वन फाइव के कह लो, काफी ऑप्शन आफ्टर मार्केट में आप लोगों को एसेसरीज के मिलने वाले हैं। नंबर प्लेट का क्लैंप अपना यहाँ पर आ जाता है। इस टाइप से अपना रियर व्यू मिरर है, ये भी आप लोग ना चेंज करवा सकते हो, काफी ऑप्शन इसके भी मिल जाते हैं। ग्लॉसी ब्लैक में स्टिकरिंग का काम आप लोगों को फ्रंट में देखने को मिल जाता है, प्लस नियॉन का टच भी मिल जाता है। तो आर वन फाइव की पूरी ब्रांडिंग फ्रंट में आ जाती है। ये रहे अपने रियर व्यू मिरर, इस टाइप से प्रोजेक्टर हेडलैम्प आप लोगों को मिल जाता है विथ एलईडी। अभी अभी ऑन करके देखते हैं जब बाइक स्टार्ट करेंगे। और इस टाइप से एलईडी में ही आप लोगों को डीआरएल आ जाता है। हजार्ड भी यहाँ पर आप लोगों को मिलने वाला है, तो वो भी अपन चेकआउट करते हैं। फ्रंट मडगार्ड कुछ इस टाइप का रहने वाला है, वही बॉडी कलर में ही रहने वाला है। एबीएस का एक स्टिकर आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है और कंप्लीट काफ़ी अच्छे खासे साइज़ का ही ना आप लोगों को मिल जाता है। शॉर्ट भी नहीं हो ना ही ये ज़्यादा बड़ा है, तो बाइक की कैटेगरी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा लग रहा है। फ्रंट अलॉय का जो एक शेप है वो कुछ इस टाइप का है, ग्लॉसी ब्लैक में रहने वाला है। R one five version four की स्टिकरिंग भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती है। एमआरएफ का ये टायर रहने वाला है। ग्रेडिंग देखते हैं तो रहने वाला है एटी और सॉरी हंड्रेड एटी सेवनटीन, हंड्रेड सेक्शन का आपका फ्रंट टायर मिलने वाला है। इस टाइप का कुछ आपका पैटर्न रहने वाला है। डिस्क का सेटअप देखते हैं तो ये रहा भाई आपका 282 एम एम का front disc with ByBre braking. Dual channel ABS आप लोगों को बाइक में मिलने वाला ही है। टायर का ग्रेडिंग अपन लोगों ने देख ही लिया है। ये रहा भाई आपका अपसाइड डाउन सस्पेंशन सेटअप, लगभग 43 एम एम के अराउंड इसके आप लोगों को थिकनेस भी मिल जाती है। तो ये हुआ अपना फ्रंट कंप्लीट। साइड फेयरिंग पे देख लेते हैं तो R one five version four का एक स्टिकर आप लोगों को मिल जाता है, प्लस नियॉन का एक टच देखने को मिलेगा। और साइड फेयरिंग भी आप लोगों को देख सकते हो, काफ़ी अच्छा एक ये साइज भी कवर कर रहा है और ग्लॉसी ब्लैक का टच भी आप लोगों को साइड प्रोफाइल से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। स्टिकरिंग में और देखते हैं तो रियर फेयरिंग पे वीवीए वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन का एक स्टिकर आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है। यामा का क्रोम वाला लोगो है, ये जेल वाला नहीं है, तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। टैंक की शेप देख सकते हो तो कुछ आर वन इंस्पायर्ड आप लोगों को टैंक लगता है, स्पेशली यहाँ से ये वाला जो पार्ट है और ये जो फिन्स वाला पार्ट आ रहा है ये भी ना काफ़ी अच्छा लगता है। सीट हाइट की बात कर लेते हैं तो सीट हाइट आपके यहाँ पर रहने वाली है आठ सौ पंद्रह एम एम, eight hundred fifteen M M की टोटल आपकी सीट हाइट रहने वाली है। फुट पैक्स की पोजीशन इस बाइक की कैटेगरी के अकॉर्डिंग प्लस जो एक इसका सिटिंग स्टांस है या फिर पोस्चर कह सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को फुट पैक्स की पोजीशनिंग भी मिलने वाली है। सीट देखते हैं तो काफ़ी अच्छा आप लोगों को सीट का सेटअप मिल जाता है। स्प्लिट में सीट है, यहाँ पर की होल मिल जाता है सीट ओपन करने के लिए, एक स्ट्रैप है क्योंकि एक, एक आप लोगों को ग्रेब रेल यहाँ पर ना नहीं मिलने वाली, तो पिलियन के लिए ये चीज़ काफ़ी यूजफुल रहती है। कुशनिंग देख लेते हैं तो सॉफ्टर साइड पर आप लोगों को देखने को बिल्कुल मिलती है, ना ही ज़्यादा हार्ड है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है, मतलब सॉफ्टर साइड पे ज़्यादा है पर ज़्यादा भी सॉफ्ट ये नहीं कह सकते। रियर देखते हैं तो रियर कुछ इस टाइप का आप लोगों को टेल टाइडी वाला यूनिट रहने वाला है, ये भी आप लोग ना आफ्टर मार्केट में चेंज करवा सकते हो, काफ़ी ऑप्शन मिल जाते हैं। नंबर प्लेट का बल्ब अपना हेलोजन में ही यहाँ पर अपना रिफ्लेक्टर आ जाता है, इंडिकेटर कुछ आपके इस टाइप क्लियर ग्लास में ही रहने वाले हैं। और ये रहा अपना टेल लैंप। रियर फेयरिंग पे देखते हैं तो ये आप लोगों को ड्यूल शेड में रहने वाली है, matte black plus body colour, और ये वही आप लोगों का सेम जैसा कि एक एयर वेंट का भी ये काम करता है और लुक भी है ना पूरा कर देता है। टायर का सेटअप देख लेते हैं तो पैटर्न आपका कुछ इस टाइप का है, ड्यूल में टायर हगर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। ये रहा अपना छोटा वाला पार्ट, एक स्मॉल पार्ट आपका फ्रंट में भी आ जाता है, वही एमआरएफ का ही ये टायर रहने वाला है। और जो इसकी ग्रेडिंग रहने वाली है वो रहने वाली है 140 सेक्शन का, तो ये है अपना 140 सेक्शन का इस टाइप से पैटर्न अपना रहने वाला है। अलो इसका टेक्सचर वही ग्लॉसी ब्लैक में ही रहने वाला है। 220 एम एम का रियर डिस्क मिल जाता है। निसिन की ब्रेकिंग आपको रियर में मिलने वाली है, तो ये रहा अपना निसिन का कैलिपर। एग्जॉस्ट का सेटअप देखते हैं तो एग्जॉस्ट पे जो एक आप लोगों को हीट शील्ड मिलती है या फिर टिप मिलती है तो ये अपना रहने वाला है फाइबर में। बाकी एग्जॉस्ट जो रहने वाला है प्रॉपर ये आपका मेटल बॉडी में ही रहने वाला है। और रियर ब्रेक का जो मास्टर सिलेंडर है उसकी प्लेसिंग इस फाइबर एक एल्यूमिनियम वाले पार्ट के पीछे है, सॉरी फाइबर नहीं है ये। तो ये चीज़ ना काफ़ी अच्छी है कि पूरा जो असेंबली आ रहा है ये काफ़ी अच्छी है। रियर में मोनोशॉक ही रहने वाला है, सेवन वे एडजस्टेबल, इंजन का टेक्सचर मैट ब्लैक में ही रहने वाला है और ज़्यादा इंजन ना विजिबल नहीं है। एक अच्छी चीज़ है जो आप लोगों को यहाँ पर ऑयल फिलिंग कैप मिल रहा है ना, उसकी उसको चेंज करने के लिए यानी कि ऑयल चेंज करने के लिए आप लोगों को ये फेयरिंग खोलने की बार बार नीड नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस पार्ट के साथ क्या होता है, ये फाइबर वाले पार्ट हैं, इनको आप लोग जितना खोलोगे तो ये जो गैप रहता है ना दोनों पार्ट्स के बीच का, ये टाइम के साथ साथ थोड़ा सा बढ़ता जाता है और बाइक ना थोड़ा सा एक कह सकते हो रैटलिंग नॉइज़ भी थोड़ी सी ज़्यादा आप लोगों को मिलने वाली है। फ्यूल टैंक पे देख लेते हैं तो ग्लॉसी ब्लैक प्लस एक आप लोगों को जो बॉडी कलर है रेड कलर, इसके साथ कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा आप लोगों को फील होगा। Yamaha motorcycle connect Bluetooth connectivity के साथ बाइक आती है, ये मिल जाता है। यहाँ पे फिंस वाला पार्ट आ जाता है, ये रहा अपना यामा का स्टिकर। इस टाइप से फ्यूल कैप रहने वाला है, की होल पे कवरिंग भी मिल जाती है। टोटल 11 लीटर का आप लोगों को यहाँ पर फ्यूल टैंक कैपेसिटी रहने वाली है, जो कि इस कैटेगरी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी है। खाली पीली ज़बरदस्ती ना एक 15 लीटर का दे दो और बाइक का वेट ना फुल टैंक में काफ़ी ज़्यादा उसकी वजह से भी हो जाता है, तो वो चीज़ भी ना काफ़ी मैटर करती है। क्लिप ऑन हैंडल बार आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो बाइक का जो पोस्चर है ना, सिटिंग पोस्चर, वो इस चीज़ की वजह से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होने वाला है। स्लिप एंड असिस्ट क्लच आप लोगों को यहाँ पर मिलता है, जिसकी वजह से क्लच का जो एक फील है वो भाई सुपर लाइट आपको यहाँ पर मिलता है। क्लच पे रबर कवरिंग मिल जाती है, जो कि ल्यूब्रिकेशन में काफ़ी हेल्प करती है। इस टाइप से अपना ब्रेक लीवर रहने वाला है। और स्विचेस देख लेते हैं तो three in one high beam low beam plus पास वाला एक स्विच आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है। ये रहा अपना इंडिकेटर, इस टाइप से ड्यूल बजर में काफ़ी लाउड और काफ़ी अच्छे साउंड वाला हॉर्न भी मिल जाता है। राइट साइड पे देखते हैं तो थ्री इन वन एक स्विच आप लोगों को यहाँ पर भी है, kill switch plus starter hazard भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। और ये अपना स्विच रहने वाला है ट्रिप और इन्फो का, जो कि एमआईडी से रिलेटेड है। हजार्ड ऑन होने के बाद ये रहा भाई आपका बाइक का लुक। तो काफ़ी अच्छी चीज़ ये हो जाती है कि आपको बाहर ना वायरिंग कट का कोई डर इसकी वजह से नहीं होने वाला। इस टाइप से क्लिप ऑन हैंडल बार है, शेप आप लोग चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी अच्छा और प्रॉपर एक मैट ब्लैक में प्लस एल्यूमिनियम फिनिश में आप लोगों को ये रहने वाला है। पहले कर लेते हैं बाइक को स्टार्ट, फिर बात करेंगे एमआईडी सेटअप के बारे में। सो ये रहा अपना प्रोजेक्टर ऑन होने के बाद लुक। छोटे साइज में प्रोजेक्टर है पर भाई इसका जो थ्रो है ना वो काफ़ी आप लोगों को अच्छा फील आएगा। थोड़ा सा रेव कर लेते हैं क्योंकि शोरूम में है बाइक ना, तो ज़्यादा अपन रेव नहीं कर पा रही, पर काफ़ी स्मूथ इंजन आप लोगों को मिलने वाला है, सुन सकते हो भाई। सो अब देख लेते हैं एमआईडी सेटअप पे क्या कुछ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन रहने वाली है। तो इस टाइप का अपना स्टार्टअप रहने वाला है। दोनों ही साइड्स पर आप लोगों को सारी वार्निंग लाइट्स मिल जाती है। यहाँ पर गियर इंडिकेटर है, ये आपका आरपीएम मीटर आ जाता है। स्ट्रीट मोड अभी शो हो रहा है क्योंकि बाइक अभी स्ट्रीट मोड में है। यहाँ पर अपनी क्लॉक आ जाती है, ये रहा आपका डिजिटल में स्पीडोमीटर, ये रहा आपका फ्यूल गेज। अभी क्या शो हो रहा है आप लोगों का ऑडोमीटर अभी शो हो रहा है। नीचे देखते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को एवरेज आ रहा है पर हंड्रेड किलोमीटर में बाइक ने क्या एवरेज दिया। अब इसको चेंज करने के लिए ये जो अपना स्विच था एमआईडी वाला, ट्रिप और इन्फो वाला, इससे देखना पड़ेगा क्या कुछ आप लोगों को यहाँ पर मिलता है। तो ये करते हैं अपन, तो ये अभी आ जाता है रियल टाइम आपका एवरेज 29 का भी शो हो रहा है। ये आ जाता है टीसीएस ऑन, यानी कि ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन और ऑफ आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो अभी ये ऑन है। इसके अलावा देखते हैं तो ये आ जाता है battery voltage, coolant temperature, track mode पे भी बाइक है तो ये भैया पे जाता है अपना ट्रैक मोड पे, अब आ चुका है स्ट्रीट मोड पे, पहले था। तो यहाँ पर आप लोगों को लैप टाइमर भी मिलता है, लेटेस्ट लैप भी मिलता है और फास्टेस्ट लैप का टाइमर भी आप लोग नोट कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब वापस बैक टू आ जाते हैं स्ट्रीट मोड, ये आ जाते हैं अपन वापस। तो पर हंड्रेड किलोमीटर टू भी आ जाता है कि बाइक ने कितना फ्यूल कंज्यूम किया और उसका एवरेज भी यहाँ पर शो हो रहा है। ऊपर देखते हैं तो odometer, trip one, trip two और ट्रिप एफ। तो यही चीज़ आप लोगों को एम I D पे सारा सेटअप रहने वाला है। सो अब बात कर लेते हैं इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो 155 सीसी का liquid cooled S O S C four valve engine आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला है सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ। पावर की बात करते हैं तो 18.4 बी एच पी का पीक पावर है और 14.2 एन एम का आप लोगों को यहाँ पर टॉर्क मिलने वाला है। दो राइडिंग मोड्स आप लोगों को मिल जाते हैं, स्ट्रीट मोड और ट्रैक मोड। टॉप स्पीड जो कंपनी क्लेम करती है इस बाइक की वो रहने वाली है 145 किलोमीटर पर आवर की। माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है वो रहने वाला है लगभग 40 से लेकर के 42, 43 तक का ईजिली ये बाइक दी जाएगी, क्योंकि काफ़ी रिफाइंड इंजन है, वाइब्रेशंस भी काफ़ी आप लोगों को कम यहाँ पर मिलने वाले हैं। बाइक के जो टोटल वेट है वो रहने वाला है 142 केजी का। सो बाइक के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिली चुकी है। प्राइसिंग की बात अपन वीडियो में स्टार्ट में कर ही चुके थे, दो लाख तेईस हज़ार ऑन रोड Jaipur, रेड वाला कलर ऑप्शन दो लाख तेईस से दो लाख उनतीस हज़ार R one five V four की ऑन रोड प्राइस रहने वाली है। कैसा लगा आप लोगों को वीडियो कमेंट में जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल भी कर देना। करता अपना ये वाला वीडियो एंड और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ इसी के नेक्स्ट डे। जब तक के लिए ध्यान रखो खुद का भी, घर वालों का भी और आपकी गाड़ियों का भी। Take care, bye bye.